धर्म की शुरुआत सम्यक दर्शन से होती है। सम्यक दर्शन के अभाव में किए गए तप व्रत सब सार्थक नहीं होते। जब तक वस्तु स्वरूप का यथार्थ श्रद्धान नहीं होता तब तक सम्यक दर्शन भी नहीं होता और सम्यक दर्शन के बिना हमारा कल्याण नहीं होता। इस आशय की बात विगत दिनों से आप सबके बीच चल रही थी, जिसके क्रम में हमने नौ पदार्थों के विषय में विस्तार से जाना। आचार्य कुंद कुंद कहते हैं, यदि किसी के भीतर सम्यक दर्शन प्रकट हुआ हो तो उसके जीवन में कुछ विलक्षणताएं भी घटित होती है, जो उसके गुण अथवा अंग के रूप में चरितार्थ होते हैं। और जब तक वो अंग है तभी तक समझना चाहिए कि वो सम्यक दर्शन है। उसके अभाव में सम्यक दर्शन सम्यक दर्शन नहीं कहला सकता। जैसे हमारे शरीर के आठ अंग हैं, वे अंग अपना ठीक ढंग से काम करते हैं तो हमारा शरीर समर्थ बना होता है। और हमारे शरीर के अंगों में कहीं शिथिलता हो तो हम अक्षम हो जाते हैं। हमारे दो पैर हैं, दो हाथ हैं, कमर है, नितंब है, छाती है, पीठ है और मस्तक है। ये मूल आठ अंग हैं। हमारे सारी गतिविधियां इन्हीं आठ अंगों के माध्यम से होती है। वैसे ही सम्यक दर्शन के भी आठ अंग हैं और इन आठ अंगों के रहते ही सम्यक दर्शन पल सकता है। और आचार्य कुंद कुंद ने इस आठ अंगों से समन्वित प्राणी को सम्यक दृष्टि निरूपित करते हुए उसके चरण को सम्यक्त्वा चरण चरित्र कहा। निस्संकी निखंकी निमृगिच्छा मूर्ढिठीय उगुहन श्रीकर्णम बच्छल पहावनायते अट्ठ। ये आठ अंग है। ये अंग हमारे जीवन में होना चाहिए। आज से बात मैं उसकी ही करने जा रहा हूं।
जैसे हमारे शरीर के आठ अंग हैं, वैसे ही सम्यक दर्शन के आठ अंग हैं। निशंकित अंग सबसे पहला अंग है जो कहता है मन में शंका, संदेह या भय रंच मात्र मत रखो। निष्कांक्षित अंग मन को आकांक्षा मुक्त बनाने की बात करता है। निर्विचिकित्सा अंग मन में किसी भी प्रकार की घृणा या ग्लानि से बचने की बात करता है। अमूढ़ दृष्टित्व अपनी अडिग आस्था की बात करता है। किसी भी प्रकार का दबाव, प्रभाव, भय या प्रलोभन से कुमार्ग की ओर न झुकना। उपगूहन अंग दोषों को ढांकने की बात करता है। अगर किसी के द्वारा कोई दोष हो जाए तो उसे ढांको। स्थितिकरण अपने मन को दोषों से बचाना उपगूहन है और अपने आप को मार्ग में टिकाए रखना स्थितिकरण। रत्नत्रय के प्रति हृदय में अपार उत्साह रखना वात्सल्य भाव, और रत्नत्रयधारी के प्रति प्रेम रखना ये भी वात्सल्य की अभिव्यक्ति है। और अपने मन को अपने वश में रखकर जिन शासन को फैलाना प्रभावना अंग है, अथवा अपने आचार, विचार और व्यवहार से जिन शासन को जगत व्यापी बनाना प्रभावना। ये आठों अंग हमारे शरीर के आठ अंगों से मेल खाते हैं। एक बार हम रास्ता देख लेते हैं, बेखटके अपना दाहिना पैर बढ़ा देते हैं, और जब दायां पैर आगे बढ़ता है तो बायां पैर सहज उसका अनुकरण कर लेता है। उसमें कोई आकांक्षा और अपेक्षा नहीं होती। यही है निशंकित और निकांक्षित अंग। अपने बाएं हाथ को देखें, अपने शरीर की सब प्रकार की अपवित्रता का प्रक्षालन आप अपने बाएं हाथ से रोज करते हैं। मन में कभी ग्लानि या घृणा का भाव आता है? जब भी बाएं हाथ का प्रयोग करो, मन में सोचो मेरे हृदय में किसी धर्मात्मा के प्रति ग्लानि, घृणा या नफरत का भाव तो नहीं आ रहा है। ये निर्विचिकित्सा अंग है। अमूढ़ दृष्टित्व अपने मार्ग में टिके रहने की बात है। और जब हम कोई बात पूर्ण आत्मविश्वास से भर कर कहते हैं तो कहते हैं ये तो ऐसा है। ये क्या है?
एकदम वजन दे के, ये है अमूढ़ दृष्टित्व। उपगूहन का अर्थ होता है दोषों को ढांकना। लोक में नितंब को सदैव ढांक के रखा जाता है। ऐसे ही हमेशा ये देखो कि मैं किसी के दोषों को उद्घाटित तो नहीं कर रहा हूँ। फिर स्थितिकरण, कोई वजनदार वस्तु को हमें उठानी हो तो अपने पीठ पर आसानी से उठाया जा सकता है। तो पीठ कोई अगर गिर रहा है तो उसे अपने पीठ पर बिठा लो और उसे पार लगा दो, ये स्थितिकरण अंग है। और वात्सल्य हमारे प्रेम की अभिव्यक्ति है, और जब हम किसी के प्रति प्रेम से भरते हैं तो अपने छाती से लगा लेते हैं, हृदय वात्सल्य का प्रतीक। और हमारे शरीर का उत्तमांग मस्तिष्क है, मस्तिष्क को हम हमेशा ऊंचा रखना चाहते हैं, कभी हमारा सिर झुके नहीं। कहते हैं सिर कटा सकते हैं मगर सिर झुका सकते नहीं। ये आन मान मर्यादा का प्रतीक है। ऐसे ही जिन शासन के गौरव को सदैव बनाए रखने का संकल्प ही प्रभावना है। ये आठ अंग हमारे शरीर के आठ अंगों से मेल खाते हैं। कदाचित शरीर का कोई एक अंग कमजोर हो जाए तो फिर भी शरीर विकलांग बनकर के भी काम कर सकता है, पर सम्यक दर्शन में कोई एक अंग कम हो जाए तो वो हमारा सम्यक दर्शन संसार का विनाश नहीं कर सकता। ना नांगहीन मलम छेतुम दर्शनम जन्म संततिम नहीं मंत्रोच्छरण न्यून निहंति विष वेदना। जैसे एक अक्षर से न्यून कोई मंत्र हमारे विष की वेदना को नष्ट नहीं कर पाता, उसी तरह अंगहीन सम्यक दर्शन संसार का विनाश नहीं कर सकता। तो हमें चाहिए कि हम सम्यक दर्शन को सर्वांग आत्मसात करें। ये हमारे जीवन में घट गया तो सब कुछ घट गया। आज से बात उसी की कर रहा हूं और लगभग आठ दस दिन तक निरंतर सम्यक दर्शन की बात होगी। समय सार में आचार्य कुंदकुंद ने सम्यक के अंगों के संदर्भ में क्या कहा और अन्य ग्रंथांतरों में उन्होंने क्या कहा और हम अपने जीवन व्यवहार में उसे कैसे उतार सकते हैं, कुछ ऐसी ही चर्चा आप सबसे मैं करूंगा जो आज हमारे जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक और उपयोगी है। सबसे पहला अंग है निःशंक अंग, निशंकित अंग, शंका का अभाव होना, निशंका। शंका का अर्थ दो अर्थों में है। शंका का अर्थ संदेह भी है और शंका का अर्थ डर भी है।
संदेह नहीं होना, अपने मार्ग में संदेह नहीं होना, क्योंकि जहाँ संदेह होता है वहाँ विश्वास नहीं पनपता। सम्यक विश्वास का नाम है, यदि तुम्हारे हृदय में शंका आ गई तो सम्यक है ही नहीं। शंका के बीज में श्रद्धा के अंकुर नहीं फूटते, अशुद्ध धरा पर विश्वास के पौधे नहीं उगते। तो शंका का बीज अगर मन में बैठा है तो श्रद्धा का अंकुर कभी नहीं फूटेगा। सबसे पहली जरूरत अपने मन को शंका से मुक्त करने की है। और जहाँ शंका है वहाँ अश्रद्धा है, और जहाँ शंका और अश्रद्धा है, अविश्वास है, वहाँ डर भी है। अपने मन को टटोलो, तुम्हारे मन में शंका है या नहीं, और तुम्हारे मन में डर है या नहीं। यदि शंकाग्रस्त है मन और मन में ऐसा डर है तो अभी तुम सम्यक से बाहर हो। महाराज बड़ा गड़बड़ हो गया। गड़बड़ नहीं है, ठीक तरीके से समझ लोगे तो आज ही शंका भी दूर होगी और डर भी दूर हो जाएगा और जीवन में हर पल आनंद होगा। आचार्य कुंद कुंद के शब्दों में हम पहले निशंकित अंग की व्याख्या करें और आज की चार बातें फिर आप सबसे करेंगे। सम्मा दिट्ठि जीवा निशंका होंति निभयातीन सत्य भय विप्प मुक्का जम्मा तम्मा निशंका। सम्मा इट्ठि जीवा निशंका होंती, सम्यक दृष्टि जीव निशंक होते हैं और निशंक होते हैं इसलिए निभया तीन, वो निर्भय भी होते हैं। सत्य भय विप्प मुक्का जम्मा, चूंकि वो सात भयों से मुक्त होते हैं तम्मा, इसलिए वो निशंक होते हैं। उनमें शंका नहीं है इसलिए निर्भय, और निर्भय इसलिए निशंक है। भय, शंका, भय और निर्भय निशंक। जब तक सशंकित हो तब तक भय है, जिस पल तुम निर्भय हो जाओगे, निशंक हो जाओगे। चार बातें आज के संदर्भ में, श्रद्धा, अश्रद्धा, भय, अभय। इन चार शब्दों को हम समझे आज के संदर्भ में। अश्रद्धा, श्रद्धा, भय, अभय। अपने मन की श्रद्धा को टटोलो, वो आज कैसी है? तुम्हारे अंतरंग में श्रद्धा है या अश्रद्धा है? श्रद्धा है या अश्रद्धा है? ये टटोल करके देखने की जरूरत है। कहने को तो श्रद्धा दिखती है, श्रद्धा यहाँ नहीं होती तो नहीं आते, है ना? श्रद्धा है, लेकिन अपने अंतस मन को टटोल करके देखो तो कहीं ना कोई छिपी हुई अश्रद्धा भी है। श्रद्धा के चार रूप हैं, श्रद्धा, अश्रद्धा, अंधश्रद्धा और अटल श्रद्धा। क्या बोला? श्रद्धा, अश्रद्धा, अंधश्रद्धा और अटल श्रद्धा। अश्रद्धा तो आपके अंदर नहीं है, होती तो यहाँ नहीं आते, पर श्रद्धा है, इसकी पड़ताल करना जरूरी है। बोलो, तुम्हें तुम्हारे धर्म के प्रति श्रद्धा है? तुम्हारे लिए तुम्हारे देव के प्रति श्रद्धा है? गुरु के प्रति श्रद्धा है? देव गुरु धर्म पर पक्की श्रद्धा है? पक्की? अभी पोल खोलूं? अभी खोल दो पोल। चलो, गुरु के प्रति श्रद्धा है? मान लो मैंने तुम्हें अभी बुलवाया, आप जैसे मैसेज जाएगा सुनील को बुला ले आओ, सुनील दौड़ के आएँगे? आएँगे? आप आए, महाराज जी आपने याद किया, कुछ काम नहीं? कोई काम नहीं है। अब क्या होगा? अब क्या होगा? चलो ठीक है महाराज जी, आपके दर्शन मिल गया, आशीर्वाद। पहुँचे हो, दस मिनट बाद हमने फिर किसी को भेजा, सुदर्शन जी थोड़ा सुनील जी को भेज दो। अरे अभी तो बुलाया था महाराज ने, कोई काम नहीं। नहीं महाराज जी ने बोला है लेके आओ। आओगे? चलो चलते हैं। महाराज जी आपने बुलाया? हाँ बुलाया। कोई काम? कोई काम नहीं।
कोई काम नहीं, ठीक। खामो खाम महाराज ने दो बार दौड़वा दिया, बोलो आएगा कि नहीं आएगा? हाँ आएगा। और अभी आधा घंटे बाद फिर तीसरी बार, आज क्या हो गया महाराज को भाई, बार बार परेशान कर रहे हैं। पहली बार बुलाया तो अहोभाग्य है, और तीसरी बार में परेशान कर रहे। चलो महाराज जी आपने याद किया, अब तुम्हारी तरफ देखा भी नहीं और तुम्हारा विरोधी बैठा उससे बात कर रहा हूं। अब बोलो तुम्हारी श्रद्धा का क्या हाल होगा? हाँ खाम खाम महाराज आज परेशान कर रहे, पता नहीं क्या हो गया। तीन बार मैंने अपना सारा काम छोड़ करके यहां आए, इनको तो कोई काम नहीं, हमारे पास तो पचास काम है। पता नहीं दिमाग में क्या क्या आएगा। आएगा? हाँ शायद सुनील को ना आए, लेकिन ये स्वाभाविक है। थोड़े से निमित्त से मन दोलायमान हो जाता है और श्रद्धा को अश्रद्धा में परिणत होते देर नहीं लगती। सारा तत्व ज्ञान धरा रह जाता है जब जीवन में ऐसी कोई परिस्थितियां निर्मित होती है, सब हवा हो जाता है। क्यों? श्रद्धा है पर प्रगाढ़ नहीं है। श्रद्धा बड़ी उथली है। श्रद्धा कैसी होनी चाहिए? इदमेव दृश्यमेव तत्त्वम नान्यम न चान्यथा इत्तकंपाय संभवात सन्मार्गे संशया रुचि। बस मार्ग तो जो है सो यही है, ऐसा ही है। इस प्रकार की संशय रहित श्रद्धा का नाम वास्तविक श्रद्धा है। आपकी धर्म में श्रद्धा है, क्यों है बोलो? आप लोगों ने बोला धर्म में श्रद्धा है ना, क्यों है? इसलिए कि धर्म करेंगे तो संकट टलेगा। ठीक, कोविड ने कईयों की धर्म से श्रद्धा हटा दी। अरे धर्म करने से कुछ नहीं होता, इतना धर्म किए फिर भी ऐसा हो गया। अब बताओ उसकी श्रद्धा मिटी कि नहीं मिटी? मिट गई। मैं कहता हूं श्रद्धा पैदा ही नहीं हुई तो मरेगी क्या? उसकी श्रद्धा थी ही नहीं, उसने धर्म के स्वरूप को जाना ही नहीं था। उसने धर्म के उथले स्वरूप को जाना कि धर्म करेंगे तो संकट टलेगा, धर्म करेंगे सदगति मिलेगी। अरे धर्म करेंगे तो आत्मा की उन्नति होगी, ये श्रद्धा होती तो तुम कभी विचलित नहीं होते।
वस्तु के स्वरूप को तुमने ठीक रीति से जाना नहीं और गतानुगतिक बनकर तुमने धर्म की श्रद्धा रखी। मेरा धर्म में पक्का विश्वास है। धर्म में पक्का विश्वास रखो, पर धर्म के नाम पर धर्म का भ्रम तो नहीं है, ये तो देखो। तो अपनी श्रद्धा सही होनी चाहिए, अश्रद्धा हृदय में नहीं होनी चाहिए और अंधश्रद्धा तो होनी ही नहीं चाहिए, अटल श्रद्धा होनी चाहिए। अंधश्रद्धा और अटल श्रद्धा का मतलब क्या? जो भी आए सबको श्रद्धा से स्वीकार कर लेना अंधश्रद्धा, और जिसे अपना श्रद्धेय मान लिया उससे कभी डगमगाना नहीं, वो अटल श्रद्धा। अंधश्रद्धा वाले नुकसान में होते हैं और अटल श्रद्धा वाले को हमेशा लाभ ही होता है। तो अगर तुम्हारे हृदय में श्रद्धा है तो तुम्हें कभी भय नहीं होगा। जहां श्रद्धा वहां भय नहीं, और जहां अश्रद्धा संशय वहां डर। एक वनस्पति शास्त्री एक गहरी घाटी से कुछ मूल्यवान औषधियों के संचय के लिए गया। घाटी बहुत गहरी थी, खाई थी, वहां जा पाना सहज नहीं था। अब क्या करे, उसने अपने बारह साल के बेटे के कमर में रस्सी बांधी और उस बेटे को उस घाटी में उतारा और कहा, बेटे सारी वनस्पतियां तो इकट्ठी कर लेना, फिर झोले में भर देना, मैं रस्सी से खींच लूँगा, फिर रस्से लटकाऊं, लटकाऊंगा, तेरे कमर में बांधूंगा, धीरे धीरे तुझे खींच लूंगा, तू आ जाना। बेटे ने सहज रूप से स्वीकार किया, उसने उसे उतारा। बेटा रस्सी खोलकर बेखौफ होकर वनस्पतियों का संचय किया, सारी वनस्पतियां ऊपर भेज भी दी। जब काम हो गया फिर से रस्सी नीचे उतरी, उसने कमर में बांधी और पिता डरते डरते उसे ऊपर खींचा। बेटा निश्चिंत आ रहा था। पिता डरते डरते ऊपर खींचा, बेटा निश्चिंत ऊपर आ रहा था। जब बेटा ऊपर आया तो पिता के जान में जान आई, कहा बेटा तू आ गया, आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मेरी तो जान अटकी थी, पर ये बता तू इतना निश्चिंत कैसे था? मेरी जान अटकी थी पर तू बता तू इतना निश्चिंत कैसे था? उसने कहा पिताजी मुझे डर किस बात की, जब डोर आपके हाथ में है, जिस बेटे की डोर बाप के हाथ में हो उसे डर नहीं।
हृदय में जब श्रद्धा होगी तो भय कभी नहीं होगा, और जब तक शंका होगी भय कभी नहीं मिटेगा। जिस जगह आपको कोई शंका नहीं होती, आप निर्भय होकर के रहते हो कि नहीं रहते? हाँ भाई, यहाँ कोई दिक्कत नहीं, यहाँ सब सेफ है। क्या बोलते हैं आप? यहाँ सब सेफ है, निश्चिंत होकर बैठे। और कहीं ऐसी संभावना हो जिसमें आपको थोड़ी सी भी शंका हो तो आप क्या करते हैं? चौकन्ने होकर के बैठते हैं, मन में डर कहीं कुछ हो ना जाए। शंका डर को जन्म देती है और श्रद्धा से निर्भयता आती है। इसलिए कहते सम्मादिट्ठि जीवा निशंका होंती निर्भया तीन। वे निशंक होते इसलिए निर्भय होते हैं। निशंक किस लिए? क्योंकि वो अपनी आत्मा के स्वरूप को अच्छे से समझता है। थोड़ा हम शंका और भय दोनों को सामने ले। शंका क्या है और भय क्या है? में जो शंका आती है वो एक प्रकार का संदेह है, स्वरूप विषय। कहीं ऐसा ना हो, कहीं वैसा ना हो, ये सही है या गलत है, ये शंका की परिणति है। लेकिन जब प्रगाढ़ विश्वास जमता है तो शंका का लेश नहीं होता। आप अपने घर में हैं, आपके पास तिजोरी की चाबी है, हर किसी को सौंपते हो क्या? बोलो। हाँ, नहीं ना? किसको सौंपते हो? किसको सौंपते हो? जिस पर विश्वास है। तिजोरी की चाबी उसे ही सौंपते जिस पर विश्वास है। लेकिन मैं आपसे पूछता हूं, अगर तिजोरी खाली हो तो? बात समझ में आ रही है मैं कहां ले जा रहा हूं आपको? खाली तिजोरी की चाबी हम तो महाराज ताला ही नहीं लगाते, खुला रखते। तिजोरी भरी हो तो हर किसी को नहीं दे सकते, जिस पे शंका है उसको तो दे ही नहीं सकते।
जिस पर विश्वास है उसी को दे। और आजकल तो विश्वास करने वाले भी कब विश्वासघात कर दे पता नहीं। नौकर ने मालिक से कहा, मालिक मैं 20 साल से आपकी सेवा में हूँ, पर आज तक आपने मुझ पर विश्वास नहीं किया। मैं 20 साल से आपकी सेवा में हूँ, पर आज तक आपने मुझ पर विश्वास नहीं किया। मालिक ने कहा, अरे बेटे तुझ पर विश्वास नहीं होता तो तिजोरी की चाबी तुझे कैसे दे देता? अरे बेटे तुझ पर विश्वास नहीं होता तो तिजोरी की चाबी के तुझे कैसे दे देता? तो उसने कहा, मालिक उसमें से तो एक भी नहीं लगती, वो पहले ही प्रयोग कर, कर चुका है, उसमें से एक भी नहीं लगती, बड़ी मुश्किल है। मेरा आप सबसे कहना है, खाली तिजोरी की चाबी सौंपने में कोई दिक्कत नहीं, लेकिन तिजोरी जहां भरी है वहां हर किसी पर भरोसा नहीं। मतलब जिसके मन में राग भाव है उसके मन में ही संशय आता है, शंका आती है। जो बीत राग बन चुका उसके हृदय में कभी शंका नहीं आती। ये राग भाव शंका को जन्म देता है, मोह भाव शंका को जन्म देता है। और जब तक मोह भाव है तब तक शंका है, और जब तक शंका है तब तक भय है। कुछ चला न जाए, कुछ खो न जाए, कुछ छिन न जाए, कुछ लुट न जाए, कुछ मिट न जाए, कुछ पिट न जाए। अरे भाई क्या जाएगा, क्या खोएगा, क्या मिलेगा, क्या मिटेगा, क्या पिटेगा? तेरा जो है वो है, उससे न कुछ खो सकता है न ही उसमें कुछ जुड़ सकता है। जिस पल तेरे हृदय में ये श्रद्धान गहरा हो जाएगा, मोह छीन हो जाएगा, और मोह के छीन होते ही भय भी दूर भाग जाएगा। भय एक नकारात्मक आवेग है जो मन की दुर्बलता से प्रकट होता है। वस्तु स्वरूप का श्रद्धानी कभी घबराता ही नहीं। क्यों घबराएगा? देखो, किसी जहाज में उड़ रहे हो और अचानक कोई दुर्घटना होने वाली हो, तो आप लोगों के लिए क्या सुविधा दी जाती है? क्या दी जाती है? पैरासूट। पैरासूट का प्रयोग करो, नीचे उतर जाओ। तो जिसने पैरासूट पहन लिया वो नीचे उतरते समय डरता है क्या? क्यों? अब मैं सुरक्षित हूं, मैंने पैराशूट पहन लिया है। इसी प्रकार जिसने तत्व ज्ञान के पैराशूट को पहन लिया है उसके मन में कोई डर नहीं, मैं सुरक्षित हूं। अब किस बात का डर? क्यों डरे जब मन में शंका ही नहीं है, श्रद्धा भर चुकी है, तो भय नहीं, केवल अभय होगा। भय भी एक प्रकार के मोह भाव की अभिव्यक्ति है। जहां मोह नहीं वहां डर नहीं, और जब तक मोह है तब तक निडर नहीं। सत्य भय विप्प मुक्का जम्मा तम्मा दुनिशंका, सात प्रकार का भय आप पाएंगे, सब मोह राग भाव की परिणति है। इहलोक भय, परलोक भय, मरण भय, वेदना भय, अत्राण भय, आकस्मिक भय और असुरक्षा भय। इहलोक भय सबसे पहला, अरे लोक में मेरा कोई नुकसान ना हो जाए, डर रहता है। किसका नुकसान? मेरे दुकान को नुकसान ना हो जाए, मेरे परिवार को नुकसान ना हो जाए, मेरी संपत्ति का नुकसान ना हो जाए, मेरे शरीर को नुकसान ना हो जाए, यही है ना। बता, तेरा दुकान है कहाँ? तेरी दुकान है कहाँ? तेरा धंधा है कहाँ? तेरा मकान है कहाँ? तेरा परिवार है कहाँ? तेरा शरीर है कहाँ? जब वो तेरा है ही नहीं तो उसका नुकसान तेरा नुकसान कैसे? तेरा तो तू है जो अजर है, अमर है, अविनाशी है, जिसका एक प्रदेश भी इधर से उधर नहीं हो सकता, तो डर कैसा? समझ रहे हैं बात? पर ये कौन डराता है? ये जो मेरा, कौन है? मेरा। संत कहते ध्यान रखना, ये सब तेरे पास हैं, तेरे साथ हैं, पर तेरे नहीं हैं। ये पक्का श्रद्धान जमा के रखो।
ये श्रद्धान गहरे हो जाए तो मेरा खोएगा क्या? वहाँ न पाना है, न खोना है, न आना है, न जाना है। जो है जैसा है वैसा ही बने रहना है। ये श्रद्धान हृदय में बैठा लीजिए तो जीवन का मजा ही कुछ और होगा। यही लोग भय, मुझे वो नुकसान न करा दे, वो मुझे ऐसा न कर दे, वो मुझे वैसा न कर दे, वो मुझे परेशान करता, वो मेरे साथ ऐसा करता है, वो मुझसे मिसबिहेव करता है। ये क्या है? तेरे साथ कोई दूसरा कुछ नहीं कर सकता। जो कुछ भी हो रहा है वो तेरी परिणति से हो रहा है, और यदि यत्किंचित नुकसान भी हो तो वो तेरे अज्ञान से होगा। यदि तेरा श्रद्धान पक्का है तो दूसरा तेरे सामने रहेगा ही नहीं। डर किसका? संसार की सारी परिणतियाँ संयोगों से चलती है। संयोग बनते हैं, बदलते हैं, वो मेरे नहीं है, मेरे अधीन नहीं है। संयोग संयोगों के अधीन है, बनेंगे बदलेंगे। मेरा मैं हूँ, उनमें कोई परिवर्तन नहीं। परलोक भय, परलोक भय का दो अर्थ निकालो। कोई परलोक आकर मुझ पर अटैक न कर दे, या परलोक में मेरी दुर्गति ना हो। समझ गए? परलोक ये बड़ा भयानक है। उस परलोक का भय आजकल लोगों को कम है, पर इस परलोक का लोग क्या कहेंगे, ये कौन सा भय है? परलोक, वो मेरे साथ ऐसा ना कर दे, कौन सा भय है? वो मुझे नुकसान ना पहुँचा दे, कौन सा भय है? ध्यान रखने की बात तो केवल इतनी सी है कि जब तक तुम्हारे पुण्य का प्रताप है तुम्हारा कोई बिगाड़ नहीं कर सकता। प्रद्युमन का अपहरण हुआ छठवें दिन जन्म के बाद। छह दिन के बच्चे को एक बड़ी शिला से दबा दिया गया, लेकिन परलोक उस प्रद्युमन का कुछ हुआ क्या? शिला हिल गई, उसके श्वास से शिला हिल रही है, और वहीं उसको पालनहार भी मिल गए। इधर माँ बाप को खोया तो दूसरे माँ बाप मिल गए। यही तो खेल है संसार का।
जब तक तुम्हारा पुण्य है कोई पर तुम्हारा नुकसान नहीं कर सकता, और जिस दिन पाप का योग होगा कोई तुम्हें बचा नहीं सकता। ये पक्का श्रद्धान अपने हृदय में बैठा दो, और जिस दिन ये श्रद्धान बैठ जाएगा तो तुम्हारे मन में रंच मात्र भी पर लोक का भय नहीं रहेगा। आजकल लोग परेशान हैं, कुछ लोग तो एक प्रकार की मानसिक बीमारी के शिकार होते हैं, हर पल अपने आप को इनसिक्योर्ड फील करते हैं। क्यों? वस्तु के स्वरूप के श्रद्धा नहीं बनो, तुम फुल्ली सिक्योर्ड हो, तुम पूर्ण हो, सुरक्षित हो, सदा से हो, शाश्वत हो, अविनाशी हो। ये श्रद्धान तुम्हारे अंदर गहरा होना चाहिए। ये श्रद्धा होगी तो भय नहीं, अरे कहीं हो ना जाए, मेरा नुकसान ना हो जाए। यानी तेरा अभी तेरी आत्मा पर श्रद्धा नहीं, नहीं अश्रद्धा है। ये सब अंदर का मोह और राग भाव है जो बेचैन करता है। मोड़ो अपने आप को, छोड़ो उधर से, अब यहां संभलोगे। फिर परलोक का भय, अरे परलोक से कौन डरता जो इहलोक में अच्छे से नहीं जीता। एग्जाम के बाद फेल्योर का फियर किसको होता है? फेल होने का डर किसको होता है? जो अच्छा पेपर दे के आता उसको, या जो साल भर फांकी मारता उसको? फांकी मारना समझते हैं ना? हाँ, पढ़ेगा लिखेगा नहीं, अपना समय बर्बाद किया, अब एग्जाम आ गया, अब कुछ आया नहीं, अरे भैया रिजल्ट खराब ना हो जाए, रिजल्ट खराब ना हो जाए, रिजल्ट खराब ना हो जाए। पढ़े लिखे लोग तो, मेहनत करने वाले बच्चे तो पेपर दे के आते हैं और अपना रिजल्ट खुद डिक्लेयर कर देते हैं, बाकी घोषणा जब होगी तो होगी, मैंने इतना लिखा है, इतने नंबर्स मेरे आएंगे। और जो गटर मस्ती करते हैं, पढ़ाई नहीं करते, है ना, फांकी मारते, ये बिहारी शब्द है, समझ गए? हाँ, उन लोगों का क्या हाल है भाई? ठीक है, अब क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा। एक बच्चा भगवान के पास गया, बोला भगवान मुंबई को भारत की राजधानी बना दे। एक युवक ने कहा अरे हद हो गई, मुंबई भारत की राजधानी बनेगा, तुझे क्या मिलेगा, भारत की राजधानी दिल्ली। बोले कुछ मिले या ना मिले, मैंने भूल से पेपर में भारत की राजधानी मुंबई लिख दिया।
तो ये क्या है? ये मगजमारी है। अगर हमने ये लोक अच्छा जिया तो परलोक मेरा अच्छा होगा ही होगा, इसमें कोई संशय नहीं। इसलिए परलोक की चिंता करने की जगह इहलोक को सुधारने का यत्न कीजिए। सम्यक दृष्टि वही करता है। मरण भय बहुत सताता है, मैं मर न जाऊं तो पहली बात तो ये देखो कि तुम कभी मर ही नहीं सकते, तुम तो अमर हो। श्रद्धा नहीं कि नहीं? तेरा ना जन्म हुआ ना मरण हुआ, जिसका जन्म होगा उसकी मृत्यु होगी। तो जन्मा कौन? मेरा जन्म तो इस तारीख को है महाराज, आए मेरा जन्मदिन है। तेरा जन्मदिन कहाँ हो गया? इस शरीर का जन्मदिन है। और जिस दिन इस शरीर का जन्म हुआ उसी दिन इसकी एक्सपायरी डेट भी तय हो गई।